सिद्धो कानू मुर्मू विश्व विद्याले दुमका ने अपने 29 साल पूरे कर लिये हैं। इस उसर पर दुमका में विश्व विद्याले परिवार की द्वारा भव्य रंगा-रंग सांस्कृति कारिक्रम का आयोचन हुआ। सिद्धो कानू मुर्मू विश्व विद्याले के तीस्वे स्थापना दिवस समारू पर राची से ओनलाइन सम्बोधित करते हुए विश्व विद्याले के एक कुलाधी पती सजारखंट के राज्यपाल ने ओनलाइन जोड़ कर स्थापना दिवस की बढ़ाई दी। इस उसर पर राज्यपाल द्रौपती मुर्मू ने कहा कि सिक्षा के श्रित्र में लगातार प्रतिसपरधा बढ़ रही है। इसलिए हर श्रित्र में श्रिष्टता हासिल करने की जरूरत है। इसके लिए बहतर सैक्षुडिक माहौल तयार करना होगा ताकि राश्ट्य इस्त शेत्रिय संस्कृती है और उसके द्वारा हम और भी सिक्षा के स्तर को उपर ले जा सके। यहां नीहित जो ज्यान है उसको भी सामने ला सके। शेत्रिय ज्यान और संस्कृतिक ज्यानों के द्वारा शोध का स्तर हम और भी आगे बढ़ा सके। और जो भी यहां नई औसर ह उनको हम आगे ले सकें ताकि शिक्षक, शिक्षन और शिक्षा दोनों के स्तर में और बढ़ोतरी किया जा सकें, जिसमें शोध और पढ़ाई की गुणवत्ता पर विश्यश ध्यान लगना है। और इस तरह से ये तो 29 वर्षों की यात्रा कंप्लीट हुई है और एक वर्ष के बाद हम 30 साल के 30 वर्षों की यात्रा के अंत में अपना इंट्रोस्पेक्शन के द्वारा इन सब बातों पर और भी अच्छा दे पाएंगे क्योंकि अभी कोविड के कारण बहुत ही सीमित तर की भी प्रस्तुती दी गई जिसमें कॉलेज के छात्र छात्राओं ने सांस्कृतिक कारिक्रम पेश कर सबको प्रभावित किया इस समारों के आखरीक साल में 2020 में सेवा नर्वरत हुए सिक्षक और सिक्षकेतर कर्वियों को मंच पर सब्बाणित किया गया कि यहां के लाखों गरीब छात्रों के लिए एक मौत रासा की किरना है अलांकि लंबे समय तक यहां सत्र बिलम के कारण या काफी चर्चा में रहता था लेकिन अब सत्र भी नेमित करीब करीब हो गया है कुर्णा संक्रमें को लेकर फोड़ा परेशान है तो वह भी अब दू कि यहां सोद के साथ साथ पढ़ाई और अन्य चीजों पर भी काफी गंभीर रूप से ध्यान दिया जाएगा ताकि यहां के जो चात्रे हैं वह किस्विद्याले का लाग उठा सकें और अपने जीवन में आगे अच्छा कर सकें पंजाब के लिए दुमकासी बिरंद कुमा कर दिया है